Subscribe.
Hello friends, good afternoon, welcome to the channel study 2.0। तो आज हम आपको चैप्टर नंबर सेकंड, जो कि हमारा शब्दों का तार्किक क्रम चल रहा था लॉजिकल ऑर्डर में, मतलब वर्ड्स को लगाने का, रीजनिंग का, अरिहंत की बुक का चैप्टर है। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नहीं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आपने इससे पहली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से देख लेना। तो स्टार्ट करते हैं। हमें करना है निम्नलिखित प्रश्नों को एक अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी एक क्रम अनुसार लगाना है इनको। तो फर्स्ट है हमारा महासागर, फिर तालाब, नदी या समुद्र। तो पहले हमारा आता है छोटा तालाब, जो कि हमने देखा होगा गाँवों में तालाब रहते हैं छोटे-छोटे, उस तरीके के। उससे तालाबों से बनती हमारी नदी, नदी। उसके बाद नदियों से फिर हमारा बनता है समुद्र, फिर इसके बाद हमारा बनता है महासागर। तो ये ऑप्शन हमारा कौन सा मैच कर रहा है? सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फर्स्ट। तो फर्स्ट का हमारा बी ऑप्शन मैच कर रहा है, तो इसका राइट आंसर है बी। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number second, question number second है, पहला है हमारा पढ़ना, फिर है सुनना, फिर है लिखना, फिर है बोलना। तो देखते हैं, पहले हम पढ़ते हैं, पहले हम सुनते हैं, पहले हम क्या करते हैं, सुनते हैं, फिर उसके बाद हम बोलते हैं, सुनने के बाद हम बोलते हैं, बोलने के बाद हम उसको लिखते हैं, लिखते हैं, फिर उसको हम पढ़ते हैं। तो इसका कौन सा ऑप्शन है, सेकंड, फोर्थ, फर्स्ट। तो इसका हमारा दूसरे का बी ऑप्शन मैच कर रहा है, तो बी इसका राइट आंसर है हमारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा question number third, question number third देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, थर्ड है ये हमारा, पहला है प्रौढ़, प्रौढ़ व्यवस्था, फिर शैशव व्यवस्था, फिर हमारा बचपन या किशोर व्यवस्था फोर्थ। तो पहले हमारा रहता है शैशव यानी शिशु, जब हम पैदा होते हैं उस वाली अवस्था को हम शैशव अवस्था कहते हैं। फिर उसके बाद आता है हमारा बचपन, फिर हमारा होता है किशोर अवस्था, जो कि हमारी चौदह से अठारह साल के बीच की रहती है। फिर रहता है हमारा प्रौढ़ अवस्था यानी बूढ़े का, मतलब वृद्धा से नीचे होते हैं आदमी की अवस्था जो कहते हैं। तो ये हमारा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, सेकंड, थर्ड, ये थर्ड नहीं कर रहा है हमारा, सेकंड, फोर्थ और फर्स्ट। हमारा तीसरे का बी ऑप्शन राइट है, तीसरे का हमारा बी ऑप्शन राइट है।
फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, फोर्थ का पहला हमारा बुनाई, फिर है हमारी रुई, फिर उसके बाद है हमारा कपड़ा, फिर है धागा। तो देखते हैं हमारा, पहले होती है हमारी रुई, पहले होती है हमारी रुई, रुई के बाद बनता है हमारा धागा, धागे के बाद होती है बुनाई, बुनाई के बाद बनता है हमारा कपड़ा। तो फोर्थ का हमारा फर्स्ट ऑप्शन राइट है, फोर्थ का ए ऑप्शन। फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिफ्थ है हमारा, पहले हमारी आय, फिर है रुतबा, फिर है शिक्षा, फिर है तंदुरुस्ती, फिर है नौकरी। तो देखते हैं हम इसमें, पहले हमारी, पहले होनी चाहिए हमारी शिक्षा, पहले होनी चाहिए हमारी शिक्षा, शिक्षा के बाद ही हमें नौकरी मिलती है। नौकरी के बाद हम, मतलब नौकरी लग जाएगी तो उसके बाद हम पे आय होनी स्टार्ट हो जाएगी। आय होने के बाद हमारा बढ़ेगा रुतबा, रुतबा बढ़ेगा। फिर रुतबे के बाद हम अपनी तंदुरुस्ती बढ़ाएंगे, रुतबे से हमारी तंदुरुस्ती भी बढ़ेगी। तो इसमें हम देखते हैं, पहले थर्ड है, फिर यहाँ फर्स्ट है, फोर्थ है, वो फिफ्थ, ये तो ऑप्शन मैच नहीं है। तो डी ऑप्शन देखते हैं, पहले बी देखते हैं हम, यहाँ हमारा है फर्स्ट, ये थर्ड, ये भी नहीं है। फिर डी देखते हैं, हमारा थर्ड है, फिर हमारा फिफ्थ, फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ। तो हमारा पाँच का डी आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा चैप्टर नंबर सेकंड का लास्ट क्वेश्चन, जो कि है सिक्स्थ से देखते हैं। पहला हमारा है मुद्रक, फिर है प्रकाशक, फिर है लेखक, फिर है संपादक, फिर है विक्रेता। तो इसमें देखते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन राइट है। तो सबसे पहले आता है हमारा लेखक, लेखक के बाद हमारा आता है संपादक, जो छपाई करता है, एडिटर। फिर उसके बाद आता है पब्लिशर, जो पब्लिश करता है। फिर उसके बाद हमारा मुद्रक, छपाई के लिए जाती है हमारी बुक। फिर हमारे विक्रेता, यानी जो बुक को खरीदते हैं वो आते हैं। तो हमारा थर्ड है ये, फिर फोर्थ, ये फर्स्ट है या थर्ड सेकंड है। तो सेकंड बी ऑप्शन देखते हैं, हमारा थर्ड है, यहाँ फोर्थ है, यहाँ सेकंड है, यहाँ फर्स्ट है, यहाँ फिफ्थ है। तो हमारा सिक्स्थ का बी आंसर राइट है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।